Hi hello, Pallavi lifestyle में आपका स्वागत है। मैं हूँ पल्लवी। तो आज मैं लेकर आई हूँ Kolhapur special dhaba style akkha masoor recipe. तो ये बहुत ही मस्त बनते हैं और इसको हम चपाती और रोटी के साथ खा सकते हैं। तो चलिए देखेंगे इसको कैसे बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने साबुत अक्खा मसूर लिया है। इसको दो से तीन बार अच्छी तरह धोया है और इसको मैंने दो घंटे के लिए भिगो के रखा है। तो चलिए इसको अब हम कुकर में डालेंगे। तो मैंने इसको कुकर में डाल के लिया है। इसको मैं चार सीटी दूंगी। इधर मैंने दो टमाटर, लहसुन और अदरक लिया है। इसको मैं एक मिक्सर के जार में डालूंगी और इसको अच्छी तरह पीस के लूँगी। तो मैंने इसको पीस के लिया है। अब मैं प्याज लूँगी, इसको कट करके लिया है। तो देखिए चार सीटी हो चुकी है। तो चलिए ये देखिए ये अच्छी तरह पक चुका है। तो चलिए अभी इसको छोकेंगे। तो मैंने गैस पे एक कढ़ाई रखी है। कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब मैं इसमें डालूंगी तेल। तो तेल अच्छी तरह गर्म हो चुका है। अब इसमें डालेंगे लवंग। मैंने इधर तीन लवंग लिए हैं। अब इसमें डालेंगे दालचीनी का टुकड़ा और इधर पत्रराज डालेंगे, तमाल पत्र, इसको तेज पत्ता भी बोलते हैं। इसको थोड़ा गर्म होने देते हैं। तो ये गर्म हो चुका है। अब इसमें डालेंगे जीरा। जीरा को थोड़ा तड़कने देंगे। जीरा अच्छी तरह तड़क चुका है। अब इसमें डालेंगे प्याज। प्याज को हमको थोड़ा ट्रांसपेरेंट होने तक इसमें अच्छी तरह रोस्ट करके लेना है। आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कीजिए। इसमें डालेंगे लाल मिर्च का एक टुकड़ा, ये ऑप्शनल है। अब इसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी। इसको अच्छी तरह मिक्स करके लेंगे। आप खड़े मसाले के जगह garam masala का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। तो मैंने इधर रॉक सॉल्ट लिया है। अब लेंगे हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, और अब मैं इसमें डालूँगी धनिया पाउडर। अगर आपके पास साबुत धनिया है तो आप वो भी डाल सकते हैं, नहीं तो धनिया पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब इस सबको मिक्स करके लेंगे। अब इसको एक मिनट के लिए ऐसे ही पकाएंगे। तो ये देखिए, ये अच्छी तरह पक चुका है और इसने तेल भी छोड़ दिया है। अब इसमें हम डालेंगे अक्खा मसूर, जो हमने कुकर में पका के लिया था। अब इसको हम अच्छी तरह मिक्स करके लेंगे। तो ये देखिए, ये अच्छी तरह उबल रहा है। अब इसको मैं फिर से एक बार मिक्स करके लेती हूँ। आप ये सब्जी ज़रूर बनाइए। इसमें डालेंगे एक चम्मच नींबू का रस, इससे इस सब्जी का स्वाद बहुत ही बढ़ेगा। आप ये सब्जी ज़रूर बनाइए और आपके कमेंट्स मुझको ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए अब इसको सर्व करेंगे। तो मैं इसको एक बाउल में निकाल के ले रही हूँ। तो चलिए इसको हम सर्व करेंगे। आप इसको तंदूरी रोटी, चपाती और ज्वार की रोटी के साथ भी खा सकते हैं। मेरी ये रेसिपी लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद और मेरे चैनल को जल्दी से subscribe कीजिए और लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you very much.